जस करनी तस फल मिले, आज नहीं त कल मिले। अच्छा संग अच्छाई होला, आ छल कइला प छल मिले। कि जस करनी तस फल मिले, आज नहीं त कल मिले।
रिश्तेदारी से कभी फ़ोन वोन नहीं आता था मम्मी को कि बिटिया को कहाँ नचा रही हैं, गवा रही हैं, क्या कर रही हैं, बेइज्जती हो रहा, बदनाम?
तो केहू रावण लागे केहू शंकर लागे, आ गइनी कहवा भयंकर लागे। हो केहू रावण लागे केहू शंकर लागे, आ गइनी कहवा भयंकर लागे। त लागे मफिया बड़े यहाँ बड़े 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 बड़े, अरे डेंजर जिला जिला मऊ हरे।
क्या बात।
कि डेंजर जिला जिला मऊ हरे, रखेला हथियार यहाँ घरे घरे।
जो लोग घबरा जाते हैं मुश्किलों के आने से, उनके लिए एक सबक के जैसा है कि अगर आप सतत मेहनत करते रहेंगे और अपनी फील्ड से हटेंगे नहीं, डटे रहेंगे मैदान में, तो सफलता एक ना एक दिन ज़रूर आपके कदम चूमेगी।
गुलाब जइसन खिलल बाड़ू, तू भंवरा से मिलल बाड़ू, करत दिल के कतल बाड़ू, के कर मेहनत के फल बाड़ू।
गजब।
लाली होठवा के ललचावे, करता दिलवा इलू इलू। हीरोइन हो हीरोइन तना न पिएलू, कहता अखिया नशा में जिएलू।
साथियों नमस्कार। इस वक्त हमारे साथ Anjali Chauhan जी मौजूद हैं, जो किसी परिचय या तारुफ की मोहताज नहीं हैं। आज ये हमारे साथ हैं, हम लोग ढेर सारी बात करेंगे इनके संघर्षों पे, जो इनका जीवन धीरे-धीरे आगे चल करके बढ़ करके आज ये जहां तक पहुंची हैं, उन सभी पहलुओं को भी हम लोग छुएंगे और जानेंगे Anjali Chauhan की कहानी, क्योंकि Anjali Chauhan बनने की जो कहानी है वो एक दिन की कहानी नहीं है। तो सबसे पहले बहुत-बहुत स्वागत है आपका।
Thank you sir, और जो भी लोग देख रहे हैं सर के चैनल के माध्यम से सबको मेरा नमस्ते प्रणाम। और सर को भी दिल से धन्यवाद जो आप मुझे इस लायक समझे और आप हमारे यहाँ आए हमारा इंटरव्यू लेने के लिए।
अंजलि जी, सबसे पहले अपने बारे में बताइए, ताकि हमारे दर्शक, क्योंकि आप एक फेमस स्टार हैं, चाहे टिकटॉक से शुरुआत करी हो आपने या टिक्की पे काम किया हो आपने या यूट्यूब पे आपको देखा जा रहा हो, एक स्टार के तौर पर आप मशहूर हो चुकी हैं। लेकिन हम चाहते हैं कि हमारे दर्शकों को आप बताएं कि आप, आपकी शुरुआत कैसे हुई और अपने जीवन के बारे में बताएं पहले तो।
अ, जीवन के बारे में तो स्टार्टिंग मतलब जो मैं पैदाइशी बोलते हैं ना, पैदाइशी फेमस होने का शौक, तो तो पैदाइशी मेरा है कि मतलब मुझे कैसे भी करके बस अपना नाम करना है, चाहे जो भी हो जाए बट नाम करना है।
हम्म। हम्म।
तो अ, ऐसा जो यूनिफॉर्म वाली होती है ना, जो जैसे कि I S P C S या फिर इंस्पेक्टर बने, ऐसे ना, तो ये सब मुझे बहुत बनने का शौक था, या फिर हीरोइन भी बनने का मुझे बहुत शौक था।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो आपको पता है जब मैं क्लास में थी ना, तो अंत्याक्षरी में मुझे कोई हरा नहीं पाता था।
तो कब लगा अंजलि को कि नहीं मुझे भी इस तरह के फील्ड में काम करना चाहिए? क्योंकि जैसे आपने बताया पढ़ने में तेज थी, तो जाहिर सी बात है जो पढ़ने में तेज होगा वो चाहेगा कि मैं कोई ऑफिसर बन जाऊं।
हम्म। हाँ सही बात है। और आपको पता है मैं तो पॉलिटेक्निक का मतलब पेपर भी निकाली थी, बट शायद दुर्भाग्यवश मेरा प्राइवेट कॉलेज आया था, तो मतलब मैं एडमिशन नहीं कराई क्योंकि मुझे लगा कि मेरी इंसल्ट होगी कि इतना पढ़ लिख के प्राइवेट कॉलेज से कर रही है डिप्लोमा, तो इसके लिए फिर मैं आज सोचती हूँ यहाँ पे जहाँ पे हूँ मैं सोचती हूँ कहीं ना कहीं वो चीज़ें सही हुई कि मैं एडमिशन नहीं कराई।
हम्म। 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 हम्म।
और जो लॉकडाउन मतलब मैं तैयारी भी करने गई बनारस, बारहवीं का मतलब फाइनल करके ना मैं बनारस दो साल तैयारी करने गई, तो लॉकडाउन लग गया।
हम्म। हम्म।
तो फिर मैं घर पे आई, तो वही कुछ टाइम तक पढ़ाई की, एक दो महीने, फिर देख रही कि टिकटॉक है, सब लोग वीडियो बना रहे, तो मैं भी वीडियो बनाने लगी।
हम्म।
तो फिर उस पर तो रिस्पॉन्स मिला अच्छा खासा, क्योंकि कहते हैं ना मैं ना मतलब दिन रात एक कर देती हूँ किसी चीज़ को करने के लिए, मैं जो भी करूँ।
हम्म। हम्म।
अगर एक सीरियल जो होता है ना मैं उसको देखूँ ना तो चौबीस घंटे में सीरियल को ख़त्म कर देती हूँ एकदम।
अरे मतलब एकदम जुनून हो जाता है आपको।
आपको पता है, हाँ बारहवीं का जो मेरा मैं अ, पे, पेपर था बारहवीं का जब, तो एक बार तो मैं नौ बजे रात से पढ़ते पढ़ते अ, देख रही हूँ ना तो सुबह का बज गया सात, अब तो मुझे पेपर देने जाना है, मैं रेस्ट भी नहीं कर पाई।
हम्म हम्म। अरे
तो ऐसा ऐसा मेरा रिकॉर्ड बना है। और फिर क्या हुआ कि जब देखी कि यार कब तक मैं पढ़ाई करूँगी, अब बहुत लेट हो रहा है, और लॉकडाउन भी लग गया, अब पता नहीं कब तक लगेगा, कब तक रहेगा, कोई गारंटी नहीं है, और मैं कब तक ऐसे, अब मुझे बस पैसे कमाने हैं और जल्दी से अपना नाम करना है, तो मैं बुढ़ी हो जाऊँगी, ऐसा मुझे फील होता था।
हम्म।
पता है मैं एक बार ऐसे बोली थी अपने बाबा से, चूँकि मेरे पापा नहीं काम वाम करते हैं, मेरे बाबा गोरखपुर डिग्री कॉलेज में बाबू थे, तो वही मेरे बाबा खर्च वर्च हम लोग का देखते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैं बाबा से बोली कि हमको साइकिल चाहिए, तो बाबा नहीं देते थे। तो मैं बोली एक बार कि जब मैं बुढ़ी हो जाऊंगी तब देंगे क्या? तो बोले ये क्या बोल रही हो, इतना जल्दी कोई बूढ़ी हो जाएगा? बट मुझे ऐसा लगता है ना कि अब बहुत जल्दी जल्दी समय ख़त्म हो रहा है, मुझे चाहिए बस चाहिए, लेट हो रहा है, लेट हो रहा है, ऐसा हमेशा मैं जल्दी में रहती हूँ।
समय भाग रहा है। हम्म।
तो मतलब जो भी चीज़ें बस मुझे चाहिए तो चाहिए, वो मुझे मिलेगा ही, चाहे कैसे भी करके।
हम्म। हम्म।
तो फिर क्या हुआ कि मैं देखी कि अरे यार बहुत टाइम वेस्ट हो रहा है, मुझे तो मेरा नाम करना, मुझे पैसे कमाने हैं।
हम्म।
फिर मैं सोची ना चलो टिकटॉक पे वीडियो बनाते हैं, इधर तो सब लोग फेमस हो रहा है, मैं भी फेमस हो जाऊंगी। फिर क्या हुआ कि मैं भी वीडियो बनाने लगी, तो मैं डांस करके बनाई, क्योंकि मुझे डांस नहीं आता था उतना।
अच्छा, फिर भी डांस पे आपने रिस्क लिया।
हाँ, क्योंकि सब लोग डांस ही करता है अक्सर प्लेटफॉर्म पे आप देखते हैं, बहुत कम ऐसे होते हैं ना सोशल मीडिया पे जो लोग बोलते हैं ना।
हम्म। जी जी जी। जी।
बट मैं देखी कि गोरखपुरिया भौजी हैं, वो बोल रही हैं, उनका सब पसंद कर रहा है। जब वो बोल सकती हैं तो मैं तो शायद, मुझे लगता था कि मैं और अच्छी अच्छी बातें जानती हूँ, क्योंकि मैं डायरी पे नोट भी करती थी सारी चीज़ों को, जैसे शायरी वगैरह।
हम्म।
तो फिर क्या हुआ कि अ, मैं भी ना अब बोल के वीडियो बनाने लगी, तो फिर मेरा वीडियो भगने लगा। तो मैं कही कि मैं बोल के ही बनाऊंगी, मुझे वैसे भी नाचना वाचना नहीं है।
हम्म।
हालांकि अच्छी बात है, जिसको जो आता है वो अच्छा है ना, बट मुझे लगता है कि मुझे नाचने से अच्छा बोलना आता है, तो मैं अपना बोल के वीडियो बनाने लगी, वो बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। तो पहला वीडियो कौन सा बनाया था हमारे दर्शकों को बता दें, आ, नहीं तो सब यही सोचेंगे कि खाली दोनों बतिया रहे हैं, लेकिन जो असली कहानी है उसे सुना नहीं रहे।
अच्छा अच्छा। तो पहला एक्चुअली क्या हुआ कि वो लोग कमेंट्स में पूछे थे ना कि आपका घर कहाँ है, और मैक्सिमम लोग यही पूछते हैं आपका घर कहाँ है जब वीडियो भगती भगती है।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो मैं बोली कि सलेमपुर है गांव हमारा, देवलाज डाकखाना और जिला मऊ, तहसील मोहम्मदाबाद है, गोहना थाना। और कुछ पूछना हो तो ज़रूर बताना। ये वीडियो इतना भगा इतना भगा, फिर मेरे घर पे सब लोग आने लगा ऐसे वही एड्रेस पूछते पूछते।
यानी पूरा पता ही बता दिया। हम्म। हम्म।
फिर क्या हुआ कि टिक टिकटॉक बैन हो गया।
हम्म।
तो फिर मुझे समझ नहीं आया मैं क्या करूँ। तो मेरी मम्मी बोली ना कि अब बहुत हो गया, आप सब मतलब गांव वाले भी मतलब मज़े ले रहे हैं।
हम्म। हम्म।
मेरे पापा को भी बुरा लग रहा था, सही बात है बुरा लगेगा।
हम्म, हम्म।
तो फिर क्या मैंने बोली अब पढ़ाई करो, ब- अपने मन का कर ली ना, हो गया ना तुम्हारा वाला, अब चलो पढ़ाई करो।
हम्म।
तो मैं पढ़ाई करने लगी।
अच्छा, जब लोग मजाक उड़ा रहे थे, जब टिकटॉक बैन हुआ, तो ऐसे समय में कोई ऐसा भी था जिसने हौसला बढ़ाया हो कि अंजलि घबराना नहीं, एक रास्ता बंद हुआ तो दूसरा भी कहीं से शुरू होगा?
हम्म, हम्म। मेरी मम्मी मम्मी सब कुछ है।
हम्म।
अभी तक मम्मी आपको बता दें हर लोग मेरा साथ छोड़ दिए, मतलब फैमिली के जो सब लोग होते हैं जितने भी खास हों सब लोग साथ छोड़ दिए, बट मेरी मम्मी कभी मेरा साथ नहीं छोड़ी।
हम्म। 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 आड़े वक्त में तो ऐसे ही लोग साथ छोड़ के भाग जाते हैं जब बुरा समय आता है।
हाँ, मेरी मम्मी कभी साथ नहीं छोड़ी। और आज भी आपको बता दूं कि मैं डेली ना रात को घर जाती हूँ गाना गा के डेली।
हम्म।
और हमेशा मेरी मम्मी, उनको पता है कि हाँ मतलब मेरा गला ख़राब हो जाता है गाना गाने से, डेली गर्म पानी करके रखे रहेगी एकदम डेली का डेली, बताइए।
हम्म।
जबकि
तो माँ को भरोसा था कि अंजलि अ, के लिए कुछ ना कुछ बेहतर ज़रूर होगा।
हाँ, वो जानती है ना कि क्योंकि वो मैं पढ़ाई में भी ठीक थी ना, तो मम्मी को लगता था कि हाँ ये जो करती है ना तो कर लेती है, पूरा करती है।
हम्म।
तो मम्मी को इसे भरोसा है कि हाँ मैं जो करूँगी वो पूरा करूँगी।
तो टिक्की आ गया फिर बीच में।
फिर टिक्की आ गया तो फिर मैं टिक्की वीडियो बनाने लगी, चूँकि मुझे बहुत पैसे की ज़रूरत थी, मुझे गाना भी गाना था।
हम्म। हम्म। हम्म।
म- मैं पढ़ाई एकदम सोची कि नहीं अब मुझे गाना ही गाना है, पढ़ाई नहीं करूँगी चाहे कुछ भी हो जाए।
हम्म। हम्म।
तो चूँकि गाना गाना मेरा शौक़ है और वीडियो बनाना मेरी मजबूरी है, और आज भी वही दोनों चल रहा है, शौक़ और मजबूरी।
हम्म। फिर से इन लाइन, इस लाइन को फिर से दोहरा दीजिए जरा, जो आपने कहा कि गाना गाना मेरा शौक है और वीडियो बनाना,
कौन सा? अच्छा हाँ, तो सही बात है कि गाना गाना मेरा शौक़ है और वीडियो बनाना मेरी मजबूरी है।
डिफाइन करिए क्यों आखिर।
क्योंकि अ, गाना तो मैं छोड़ नहीं सकती, क्योंकि गाना ही मैं स- अ, जो मैं दोबारा इस इंडस्ट्री में आई दोबारा, तो मैं गाने के मतलब गाने को सीख के गाना गाने के लिए मैं आई।
हम्म। हम्म।
और चूँकि मुझे लगता है कि शायद भगवान ने मुझे उतना अच्छा आवाज़ नहीं दिया, या जो भी, या फिर कहें कि मेरी किस्मत अभी नहीं साथ दे रही, हो सकता है मुझे और ठोकर खाना है गायकी की लाइन में।
हम्म।
तो अभी तक मेरा गाना वायरल नहीं हुआ है तो मुझे पैसे कहाँ से मिलेंगे, है ना। और वीडियो से मुझे पैसे मिलते हैं, और चूँकि मुझे पैसे मिलेंगे तभी तो मैं गाना गाऊंगी ना, अपना गाना लॉन्च करूँगी।
यानी वीडियो बना रही हैं पैसे ताकि आए और गाना बनाएं और गाना वायरल हो उसके इंतज़ार में।
हाँ बिल्कुल, और ये इंतज़ार है और देखते हैं कब तक ये इंतज़ार मेरा ख़त्म होता है।
आगे बढ़ने से पहले एक गाना हो जाए।
हाँ।
एक मेरा गाना था ना मेरे मऊ जिला पे, ठीक है?
हम्म।
हम्म तो केहू रावण लागे केहू शंकर लागे, आ गईनी कहवा भयंकर लागे, हो केहू रावण लागे केहू शंकर लागे, आ गईनी कहवा भयंकर लागे, त लागे मफिया बड़े यहाँ बड़े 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 बड़े, अरे डेंजर जिला जिला मऊ हरे, कि डेंजर जिला जिला मऊ हरे, रखेला हथियार यहाँ घरे घरे, ए जिला के जवान से न कोई लड़े, रखेला हथियार यहाँ घरे घरे।
क्या बात।
ये मेरा गाना बिल्कुल, और ये बहुत चला, मतलब मुझे लगता है कि मऊ जिला का जो बच्चा शायद पैदा हो रहा है वही नहीं जान रहा है, बाकी तो सब लोग जान रहे हैं।
जिले को ही पूरा ट्रेंड करा दिया आपने। हम्म। बाकी सब जान रहे हैं।
हाँ।
अंजलि ने मऊ को फेमस कर दिया।
हम्म।
फिर क्या हुआ? फिर टिक्की पे आ गई।
तो फिर वही टिक्की, तो वही टिक्की बैन हो गया फिर।
अच्छा, टिक्की बैन हो गया।
हाँ, टिक्की से टिकटॉक बैन हुआ वैसे मतलब टिक्की भी बैन हो गया।
हम्म। हम्म।
तो फिर मेरी मम्मी बोली कि देखो ये सब लोकल ऐप है, किसी ऐ- ऐसे ऐप पे काम करो जो तुम्हारी बदनामी भी ना हो।
हम्म।
मतलब अभी एक बार वीडियो बनाओ आप, फिर छोड़ो, फिर बनाओ, तो इंसल्ट होती है ना कि जब आता है ऐप तो बनाती है, फिर उसके बाद गायब हो जाती है। तो मैं बोली ऐसे ऐप पे बनाओ जिस पे तुम्हारा हमेशा बना रहे, ज़िंदगी भर बना रहे। तो यूट्यूब पे मैं वीडियो फिर बनाने लगी तो मेरा चलने लगा।
अभी क्या हाल है यूट्यूब का?
अभी यूट्यूब का मुझे लगता है बहुत अच्छा हाल चाल है, क्योंकि अभी छः मिलियन और चार लाख मेरे सब्सक्राइबर हुए हैं, तो सही है।
हम्म। क्या ज़बरदस्त। देखिए जो अंजलि की कहानी है ना, उससे हमें सीख भी लेने की ज़रूरत है। जो लोग घबरा जाते हैं मुश्किलों के आने से, उनके लिए एक सबक के जैसा है कि अगर आप सतत मेहनत करते रहेंगे और अपनी फील्ड से हटेंगे नहीं, डटे रहेंगे मैदान में, तो सफलता एक ना एक दिन ज़रूर आपके कदम चूमेगी।
हाँ, कहते हैं ना कि दिल में हो लगन तो मंजिल का पता चलता है और ढूंढने वाले को पत्थर में खुदा मिलता है।
क्या बात है, ये अपना लिखा हुआ है या
नहीं, एक्चुअली मेरे सर बोले थे तो मुझे याद है, क्योंकि वो अच्छा लगा तो मुझे याद है इसके लिए।
अच्छा, आपके सर बोले। अभी कैसा लगता है लोग जब कहते हैं कि Anjali Chauhan जा रही हैं, Anjali Chauhan आ रही हैं, मम्मी से भी कहते होंगे देखिए फला अंजलि की मम्मी जा रही हैं, तो कैसा लगता है ये सब सुन के?
हाँ, और मुझे बहुत अच्छा लगता है। और एक्चुअली मेरी मम्मी कहती है कि कहीं भी जाती है मम्मी ना तो बोलता है अरे अंजलि की मम्मी, सब कहते हैं ना कि पता नहीं कैसी सब चीन जाला।
यानी मम्मी की पहचान बिटिया से।
हाँ, अंजलि की मम्मी, अंजलि की मम्मी, मतलब मम्मी जब कहते हैं ना, मतलब कि ऐसा है सब लोग जहाँ जाती है मम्मी ना तो वहाँ सब लोग, क्योंकि मम्मी मेरी वीडियो में आती है, हाँ, तो मम्मी को भी लोग जानता है, यहाँ तक कि मेरी मम्मी भी खुद स्टार हैं, ठीक है, मुझे लगता है।
हम्म।
और जो भी हूँ मैं मम्मी की वजह से हूँ, सबसे ज़्यादा श्रेय मम्मी को ही जाता है और हमेशा मम्मी को ही जाएगा, क्योंकि मम्मी हमेशा मेरे सुख दुख में हमेशा खड़ी रही है, हमेशा। आज भी ऐसा देखिए, कभी कभी ऐसा होता है कि राजा को भी जरूरत पड़ जाती है ना पैसे की, तो मुझे भी पड़ जाती है, हालांकि मैं भले ही घर का खर्च देखती हूँ, तो मेरी मम्मी तब अगर रखी रहती है भैंस वैंस के दूध का, तो मेरी मम्मी मुझे देती है तब वहाँ पे।
बिल्कुल।
आज भी
क्या बात है। आगे क्या सोचा है अंजलि ने? छः मिलियन फॉलोवर है, छः मिलियन से ज़्यादा ही हैं यूट्यूब पे। अच्छा, यूट्यूब पे कंटेंट कैसा बनाती हैं?
स्टोरी मैं बनाती हूँ, स्टोरी वीडियो।
स्टोरी बनाती हैं।
हम्म।
अच्छा, क्या रिस्पॉन्स रहता है लोगों का?
और एक्चुअली मुझे लगता है कि मैं सबसे अच्छा एक्टिंग कर लेती हूँ। हाँ। और सब लोग कहते भी हैं।
क्या कॉन्फिडेंस है यार इस लड़की का, गजब का। मैं तो मतलब आ, जैसे होता है ना कि जो अदाकारा होती हैं, हीरोइन होती हैं, उनकी हर अदा लोगों को प्यारी होती है, लेकिन मैं आपके जो कॉन्फिडेंस को देख रहा हूँ ना, अब मैं उसके आगे क्या क्या ही कहूँ। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है आपके कॉन्फिडेंस लेवल को देख करके। ऐसा बहुत कम होता है लोगों के अंदर।
Thank you sir.
अच्छा, thank you sir. एक मतलब इतना सारा तारीफ करा मैंने, बस thank you बोल करके काम खत्म।
हाँ, क्योंकि मुझे लगता है कि मुझे ऐसा लगता है ना, सही बता दूँ, मुझे दुख इस बात का है, भले ही कॉन्फिडेंस हो, बट मुझे लगता है कि ना मुझे अच्छा गाना आता है, ना मुझे अच्छा डांस आता है, ना मुझे एक्टिंग, भले ही मैं, मैं बोलूँगी कि लोग बोलते हैं कि आप बहुत अच्छा एक्टिंग करती हैं, बट मुझे लगता है अभी मैं परफेक्ट नहीं हूँ, ना मुझे अच्छा बोलना आता है।
हम्म। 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 अच्छा, जिस दिन जिस दिन किसी कलाकार को ये आ गया ना कि मैं परफेक्ट हूँ, तो मुझे तो लगता है कि एंड हो गया वहीं पे।
हाँ, तो वही मुझे लगता है ना कि मुझे कुछ भी अच्छा नहीं आता है और ये हकीकत है।
हम्म।
मुझे ऐसा मतलब फील होता है, बट सामने वाला बोलता है थोड़ी खुशी मिल जाती है।
अच्छा, उन लोगों का क्या हुआ जो ढोल पीटते थे, बुराई करते थे? मुंह तोड़ जवाब मिल गया?
देखिए वही मैं एक कहावत बोली हूँ ना कि मतलब दूर के ढोल सुहाने और घर की मुर्गी साग बराबर।
हम्म। हम्म।
तो घर के जहाँ जहाँ हूँ ना, आज भी लोग मुझे उतना ही समझते हैं। और फिर और मतलब और भी मतलब परिवर्तन हुआ है पहले से, क्योंकि मुझे लगता है ना मैं ये चीज़ भी लाइफ में एक्सपीरियंस क्योंकि जब फर्स्ट टाइम लोग मुझे उल्टा बोलते थे ना तो मैं जवाब देती थी, हाँ ऐसा।
हम्म।
बट अभी मैं जवाब नहीं देती हूँ तो मुझे लगता है कि वो लोग काफ़ी मेरे प्रति सुलझे हुए हैं, मतलब अच्छे से पेश आते हैं, अ, मतलब मेरी बुराई नहीं करते।
हम्म।
तो मुझे ये लगता है कि किसी भी चीज़ को ना हम अच्छे से हैंडल करेंगे ना बिना झगड़े के, तो वो सामने वाला समझ जाएगा, है ना।
हम्म। यानी मान लें कि आपकी कामयाबी में उनका भी योगदान, उनका भी हाथ, प्रेरित किया उन्होंने आगे बढ़ने के लिए,
हो सकता है। हाँ, एक्चुअली जब वो जलते थे ना तो मैं मोटिवेट होती थी।
उनके जलन से मोटिवेट होती है।
हाँ, और अभी भी मैं होती हूँ। एक्चुअली आज भी मेरे घर झगड़ा होता है, जैसे कि जो अ, जो आस पास वाले हैं ना, माँ बाप को छोड़ के सब आपको जलता ही है देख के, है ना, आपकी तरक्की को देख के।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो कहीं ना कहीं वो लोग झगड़ा करते हैं ना हमारी फैमिली से, या फिर जलते हैं या फिर।
तो रिश्तेदारी से कभी फोन वोन नहीं आता था मम्मी को कि बिटिया को कहाँ नचा रही हैं, गंवा रही हैं, क्या कर रही हैं, बेइज्जती हो रहा है, बदनामी हो रहा है?
हाँ, आता है, सारी जगह से आता है, बस अ, मेरी नानी के घर को छोड़ के।
हम्म।
एक्चुअली मेरे मामा, सारे मामा को मैं तो ये बोलूँगी कि thank you मामा जी, जो आप लोग मेरे चार मामा हैं, सबको धन्यवाद बोलूँगी कि आप लोगों ने कभी भी मुझे उल्टा नहीं बोला है। वो लोग बोले हैं कि जिसमें उसका मन लगे ना बहन, मेरी मम्मी से बोलते हैं वो कराओ।
अच्छा, आपने क्या सोचा है आगे का, क्या सोचा है? भोजपुरी फिल्मों में भी जाना है या कहीं से कुछ ऑफर वगैरह आए?
हाँ, ऑफ़र वगैरह तो मतलब आता रहता है। और आपको मैं बोला कि आम्रपाली मैम भी मुझे बोली थी, और मुझे लगता है कि उनको ना मेरा नेचर पसंद आया, आम्रपाली मैम को।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ, मुझे ये लगता है और ये हकीकत है, उनको मेरा नेचर पसंद आया, ना कि और कोई भी चीज़। तो वो बोली कि आपका यहाँ और सबसे पहले जब एक बार इवेंट हुआ उन लोग का, तो सबसे पहले मुझे मंच पे बुलाया गया।
हम्म।
उसके लिए thank you so much Dinesh Lal Yadav sir का और आम्रपाली मैम का, गौरव पंडित भैया का, जो मुझे सर्व मतलब स्थान मिला।
हम्म। हम्म।
तो उनको मैम को बहुत अच्छा भी लगा, मैंने जो कमेंट मतलब जो उनकी जो क्या बोलते हैं डायलॉग मैंने बोला, तो बोले कि अभी आपका इंटरव्यू भी हो गया और अगली नेक्स्ट वीक में आप मेरे साथ काम करेंगी।
हम्म।
और ये बहुत जल्दी की बात है।
हम्म। हम्म।
और बाकी तो जो होते हैं प्रोड्यूसर डायरेक्टर, वो लोग बोलते रहते हैं कि हाँ मतलब आपको मतलब मैं मौका दूंगा मेरी पिक्चर में काम करने का।
हम्म।
बट सही बताऊँ तो मुझे पिक्चर में काम करने का कोई शौक़ नहीं है।
हम्म।
मुझे बस मेरा सपना है कि जे मेरा एक गाना बज जाए बस भोजपुरी इंडस्ट्री में अच्छे लेवल पे, मेरा सपना पूरा हो जाएगा।
हम्म।
और चूँकि थोड़ी मोड़ी पर्सनैलिटी भी है ना मेरी, आपको लगता है कि नहीं, तो फिर मुझे मतलब मेरा सपना है कि पवन सिंह सर के साथ मैं मतलब एल्बम करूं, मेरा खुद गाना हो और मैं उनके साथ करूं।
हम्म। थोड़ी नहीं, बहुत अच्छी है। हम्म। हम्म।
मुझे बहुत मतलब ये चीज़ अच्छा लगता है, अंदर से मेरा सपना है ये।
मतलब आपकी एक ख्वाहिश है, सपना है कि मैं पवन सिंह जी के साथ काम करूं।
एल्बम करूं, हाँ मेरा सपना है।
हम्म। फिल्म में नहीं, एल्बम का, एल्बम में।
हाँ बस एल्बम सर, बस पाँच मिनट वाला जो होता है, नहीं साढ़े तीन मिनट का होता है, पिक्चर नहीं सर।
हम्म। तो अगर वो ख्वाहिश पूरी हो गई तो फिर ये होगा कि अगर उन्हें भी पसंद आ गया कि नहीं चलो अंजलि हम फिल्म में साथ में काम करते हैं, फिर?
अगर वो बोलेंगे तो देखिए कुछ वो बड़े लोग हैं, मतलब बड़े, ये नहीं कि मैं बड़ा लोग बोलूँ वैसे कि वो वाला, मतलब हमसे बड़े हैं, नॉलेज में बड़े हैं, हमारे गुरु हैं।
हम्म।
एक्चुअली मैं जो काम कर रही हूँ तो उनको उस काम के बारे में ज़्यादा नॉलेज है, तो वो गुरु हैं और वो बोलेंगे तो मैं बिल्कुल कोई टीका टिप्पणी नहीं करूँगी, मैं बिल्कुल बोलूँगी हाँ।
यानी न खाता न बही, पवन सिंह जो कहें वही सही।
हाँ। एकदम हाँ, मैं करूँगी अगर वो बोलेंगे तो ऐसा।
आ, क्या बात है। और कौन कौन अच्छा लगता है भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री का जो कलाकार हैं, जो सिंगर हैं, एक्टर हैं?
मुझे खेसारी लाल यादव सर भी बहुत अच्छे लगते हैं, क्योंकि वो उनका ना देखिए बोलने का तरीका बहुत अच्छा है ना, वो मतलब लोगों को अपने टाइप अपने साइड एकदम आकर्षित कर लेते हैं, तो मुझे वो चीज़ बहुत अच्छा लगता है।
हम्म। कोई बनावट नहीं है। हम्म। हम्म।
मुझे लगता है कहीं ना कहीं मैं भी उनका सीख के बोलती हूँ, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं ना, कुछ भी हो हम लोग एक दूसरे का सीख के ही बोलते हैं, तो मैं भी उनका सीखती हूँ तो मैं बोलती हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
और फिर और जो फीमेल वो हैं एक्ट्रेस हैं, मुझे
अच्छा, मेल में यही दोनों हैं बस फेवरेट।
हाँ, और नीलकमल सिंह बहुत अच्छा गाते हैं, तो मुझे वो भी पसंद है, मतलब उनकी आवाज़ मुझे बहुत अच्छी लगती है।
हम्म। नीलकमल जी भी पसंद है। हम्म।
हाँ।
तो आगे आगे बात करें उससे पहले इनमें से किसी एक का गाना जो आप अक्सर गुनगुनाती हो, सुनती हो, पसंद हो, हो जाए, फिर उसके बाद आगे बात करते हैं।
और सही बताएं तो मैं अब गाना मैं सर को भी सुनाई हूँ, वही गाना मेरा फेवरेट है, क्योंकि मैं, मैं ज़्यादा टाइम नहीं हुआ मुझे इस इंडस्ट्री में आए, मुझे कुछ टाइम ही हुआ इस इंडस्ट्री में आए, तो वो जो गाना मेरा बहुत फेवरेट है तो वही गाना है, ठीक है, नीलकमल जी का है।
हम्म। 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 हाँ सुनाइए। जी जी।
हम्म, गुलाब जइसन खिलल बाड़ू, तू भंवरा से मिलल बाड़ू, करत दिल के कतल बाड़ू, के कर मेहनत के फल बाड़ू, लाली होठवा के ललचावे, करता दिलवा इलू इलू, हीरोइन हो हीरोइन तना न पिएलू, कहता अखिया नशा में जिएलू, बतावा कही गांजा तना न पिएलू, कहता अखिया नशा में जिएलू, हीरोइन हो।
गजब।
ये गाना सही था तो मुझे दिल से बहुत पसंद है, बहुत बहुत बहुत।
अक्सर सुनते रहती हैं आप जब भी मौका मिलता है।
और ये गाना तो मुझे पसंद भी है और मुझे लगता है ये गाना सबको पसंद है क्योंकि इस लखनऊ जो है स्टेडियम उसमें भी बजा था ये गाना।
हम्म। अच्छा।
हाँ, तो बताइए ये गाना तो क्यों ना मुझे पसंद है, मुझे बहुत पसंद
बिल्कुल, हम सब ने सुना है और नीलकमल जी वाकई बेहद शानदार सिंगर हैं।
बहुत बहुत।
आ, हीरोइनों में कौन अच्छा लगता है?
अक्षरा सिंह बहुत फेवरेट है मेरी।
क्या ऐसी खास बात अक्षरा में जो आपको प्रभावित करती है?
क्योंकि ना वो कहते हैं ना, वो मतलब हर चीज़ पे एकदम एक्टिव रहती हैं, अपनी पर्सनैलिटी को लेके। उनकी जो बातचीत का तरीका है वो भी एकदम बेस्ट होता है।
हम्म।
और जो उनकी एक्टिंग है, हालाँकि मुझे लगता है कि जो पहले था उनको लगा कि मैं इंडस्ट्री में शायद मेरा इससे गुजारा नहीं होने वाला है, तो उन्होंने अभी तो एकदम एक नंबर की एक्टिंग करती हैं, एक नंबर की जो सबसे बेस्ट होता है वो।
हम्म।
तो मुझे यही सब अच्छा लगता है, उनकी पर्सनैलिटी, उनकी एक्टिंग। और और हालाँकि मैम को मैं जानती हूँ, उतना उतना गाना नहीं आता है उनको।
सोच लीजिए, तार, तारीफ अक्षरा जी की कर रही हैं, ऑडिशन कहीं और हुआ है।
सही बात, हाँ सही बात है। मतलब मैं जा और मैम का मैं बिल्कुल तारीफ़ करूँगी, दिल से मैं कर रही हूँ क्योंकि हकीकत है जहाँ तक मैं उनके बारे में सोचती हूँ।
बिल्कुल।
और उन गाना भी गाती हैं वो, क्योंकि उनका शौक है, उनके मम्मी पापा का शौक है, उसको भी वो नहीं छोड़ती हैं, सब कुछ लेके चलती हैं, ऑलराउंडर हैं आप।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो बिल्कुल मैं उनके जैसा बनना चाहूँगी।
अक्षरा के गाने का मैं भी मुरीद हूँ। उनका एक, एक कांच ही बाँस के बहंगिया वाला गाना जो छठ पूजा पे उन्होंने रिलीज़ किया था, काफ़ी समय हो गया, लेकिन जब भी आता है मौका छठ पूजा का तो हम सभी जरूर सुनते हैं और तमाम जगहों पे वो गाने बजते भी हैं।
हाँ। हाँ।
अच्छा ये बताइए, ये तो हो गई आपकी ज़िंदगी की कहानी, आप किस तरह से टिकटॉक से शुरू किया, फिर टिक्की पे आए, फिर वो भी बैन हुआ, यूट्यूब पे आए, स्टोरीज़ बनाती हैं, फेमस हैं, पॉपुलर हैं लोग। आज Anjali Chauhan किसी परिचय की मोहताज नहीं है, रास्ते से गुजरती हैं तो लोग कहते हैं कि हीरोइन आई, Anjali Chauhan आई, तमाम जो जिसको पसंद होता होगा उस नाम से आपको बुलाता होगा, कोई एक्ट्रेस कहता होगा, कोई अभिनेत्री कहता होगा, कोई सिंगर कहता होगा, है ना, तो अ, कोई सोशल मीडिया का स्टार कहता होगा।
हाँ हाँ हाँ।
तो उसके इन सब के बाद भी एक दुनिया है हर लड़की, क्योंकि आप लड़की हैं, अ, लड़कों की भी तो ख्वाहिश होती है, अ, लेकिन लड़कियों के बारे में, क्योंकि आप लड़की हैं, मैं आपसी आप ही से बात कर रहा हूँ तो आप ही से जानना चाहता हूँ कि इसके बाद एक और दुनिया होती है, लोग शादी विवाह करते हैं, कौन है Anjali Chauhan के सपनों का राजकुमार?
कोई नहीं है, अभी तो कोई है ही नहीं।
अरे कैसा होगा?
और <clears throat> वो जो भी रहे बस वो बिजनेसमैन रहे और मतलब कि मुझे एकदम मेरे फ्रीडम में रखे, क्योंकि मैं आज तक अपने मम्मी-पापा की भी बात नहीं सुनती हूँ, मैं सही बताऊँ तो।
हम्म। हम्म।
तो मैं उसकी बात कैसे सुनूँगी? तो अगर वो अपनी बात मनवाएँगे तो आप दूर ही रहिएगा।
हम्म।
हाँ, बट आप बिज़नेसमैन रहेंगे, आप मुझे समझेंगे, मेरे सपने को पूरा करेंगे।
हम्म।
हो सकता है मैं पैसे ना कमाऊँ तो अ, कुछ चूँकि जानते हैं ना, आज के टाइम में पैसे बहुत मतलब महत्वपूर्ण हैं।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो मैं नहीं कमा रही हूँ तो आप इतने पैसे कमाओ कि मुझे कमी ना पड़े। बस यही चाहिए मेरे सपने को वो पूरा करे। मैं अपनी फैमिली के सपने को पूरा करती हूँ और वो मेरा सपना पूरा करे बस ऐसा।
तो ये कमिटमेंट तो उधर से भी हो सकती है कि मुझे भी एक ऐसी लड़की चाहिए जो मेरी भावनाओं की कद्र करे, मुझे समझे।
हाँ। हाँ, मुझे लगता है ना कि जो लोग मेरे से जुड़े हैं ना, मैं किसी के रिस्पेक्ट में कमी नहीं करती हूँ।
हम्म। हम्म।
हाँ, ऐसा है। मैंने क्योंकि इस चीज़ को झेला है कि मतलब रिस मैं पहले ना बहुत झगड़ालू थी, ठीक है? मेरे अ, मेरे गाँव के जो टीचर हैं मतलब मतलब मुझे ना ऐसे भोजपुरी में झगड़ेनिया बोलते थे, ठीक है?
अरे!
बट ना अभी मुझे लगता है कि बहुत परिवर्तन हो गया है, मैं बिल्कुल भी झगड़ा-झगड़ी नहीं करती हूँ किसी से, सबकी भावनाओं को समझती हूँ।
हम्म। हम्म।
आप चार बात मुझे सुना के चले जाइए।
ये धमका रही क्या लोगों को? लोगों को पता रहे पहले से लड़की झगड़ालू है, बच के रहना है।
नहीं, नहीं, मैं बोल रही हूँ कि मैं झगड़ा-वगड़ा नहीं करती हूँ और मैं आपकी स आप जो बोलेंगे ना, मुझे लगता है कि मैं आप जो बोलेंगे थोड़ा-सा ना मैं आपकी भावनाओं को ज़्यादा समझ सकती हूँ।
हम्म।
ऐसा है।
क्या बात है। अ, क्योंकि आपने बताया कि गायकी आपका पैशन है, जुनून है, भले आप वीडियोस बनाती हैं पैसे के लिए तमाम चीज़, आपने मतलब इतना खुला अ, दिल तो मैंने किसी का नहीं देखा, बिल्कुल आईने के जैसा साफ है, शफ़ाफ है कि पहले दिन से बता दिया यार मुझे सिर्फ पैसे के लिए वीडियोस बनाने हैं ना, मैं इसलिए बनाती हूँ, लेकिन मेरा शौक जो है वो गायकी है।
हाँ। और हाँ।
तो मैं चाहता हूँ कि आप कोई एक और गाना सुनाएं जो आपका फेवरेट हो, चाहे किसी का भी गाया हुआ हो, उसे सुनाएं हमारे दर्शकों को।
नहीं एक्चुअली अ, मतलब मैं बताई आपको ना कि अ, जो मेरा यूट्यूब चैनल है ना, Anjali Chauhan ऑफ़िशियल, जिसमें मेरा एल्बम जाता है ना, तो उस पे ना मैं ज़्यादा करके सामाजिक गाने गाती हूँ, है ना?
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
तो अ, एक एक गाना तो मैं बेटी पे भी गाई हूँ और एक ऐसा मैं गाना गाई हूँ जिसका एक पंच लाइन है कि <clears throat> हम्म, जस करनी तस फल मिले, आज नहीं त कल मिले, अच्छा संग अच्छाई होला, आ छल कइला प छल मिले।
हम्म।
कि जस करनी तस फल मिले, आज नहीं त कल मिले, अच्छा संग अच्छाई होला, छल कइला प छल मिले। केहू के ना बकाया हो हिसाब रहेला, केहू के ना बकाया हो हिसाब रहेला, सबके किस्मत के लिखल हो किताब रहेला, केहू के ना बकाया हो हिसाब रहेला। और ये हंड्रेड प्लस टेन परसेंट बात सही है।
बिल्कुल सही बात है। और क्या शानदार गाना आपने सुनाया और हमारे दर्शकों ने सुना हमारी बातचीत और इनके गाने और इनकी जो शोखी है, जो चंचलता है इनकी, वो आपको कैसे लगी हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। cib india news की सभी खबरों को देखने के लिए लाल रंग की बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें।